नमस्कार, मैं इमरान। शाहनवाज़ उर्फ टीपू हत्याकांड को आज 8वें दिन है और हमारे व्यूअर्स को आज मैं खुशखबरी देने जा रहा हूं। बहुत ही जल्द टीपू के हत्यारे पुलिस प्रशासन के गिरफ्त में होंगे, अब वो बच नहीं पाएंगे। हमारी बात मधेपुरा एसडीपीओ से हुई है, उनका कहना है कि टीपू के हत्यारे अब बच नहीं पाएंगे। हद तक गुत्थियां सुलझती हुई दिख रही है, हद तक गुत्थियां सुलझ भी गई है, बस कुछ ही क्षण बाकी है हत्यारे को पकड़ने में। चाहे कितनों भी कोशिश कर ले हत्यारे, चाहे वो लाख कोशिश कर ले हत्यारे, वो बच नहीं पाएंगे। बहुत ही जल्द मधेपुरा पुलिस प्रशासन के हाथे चढ़ेंगे हत्यारे टीपू के। आज पुलिस प्रशासन के हाथों में ऐसी सबूत लग गई है जिसके ज़रिए अब वो हत्यारे को जल्द से जल्द अपने गिरफ्त में लेंगे। हालांकि अगर बात करें इसकी अनुसंधान की, तो वो ख़ास करके मुरलीगंज पुलिस और वहाँ पर जो एसएचओ है अखिलेश कुमार, उनका कहना था कि हमने हद तक गुत्थियाँ पहले ही सुलझा ली थी, लेकिन कुछ हमें जानकारी के अभाव में हम हत्यारे को गिरफ्तार नहीं कर पा रहे थे, वहाँ तक हम हाथ नहीं डाल रहे थे। लेकिन बहुत ही जल्द हो सकता है कि 1 से 2 दिन और लग जाए अधिक से अधिक, और उसके बाद वो उसके हत्यारे को अपने गिरफ्त में करेंगे, उसे गिरफ्तार करके उसे जेल भेजेंगे। आपको हम बता दें कि आपकी बेसब्री का अब इम्तिहान ख़त्म होने जा रहा है। हम चाहेंगे कि आप जिस तरह से लगातार हमें प्यार देते आ रहे हैं, आप टीपू शाहनवाज़ उर्फ टीपू को आप लगातार सहयोग कर रहे हैं, उनके बारे में जानने की जिज्ञासा दिखा रहे हैं, तो आप हमारे साथ कुछ और दिन 2 से 3 दिन और हमारे साथ बने रहें, इसी तरह से प्यार देते रहें। आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताते रहें कि आखिर आपके दिमाग में क्या चल रहा है इस hatya के पीछे। आज हम कुछ श्रोतागण का हम मैसेज पढ़ रहे हैं, आपको हम सुनाते हैं कि आखिर वो कितने उत्साह के साथ, उत्सुकता के साथ हमसे सवाल पूछ रहे हैं। ये है नई सोच एक आईडी है जिससे हमें एक मैसेज आया है कि सर कार्रवाई कहाँ तक पहुँची है, कातिल को कब तक पकड़ा जाएगा, कृपया बताएं, जानने की काफ़ी इच्छुक है। तो आपको मैं जवाब देना चाहूँगा कि बहुत ही जल्द, हो सकता है कि 1 से 2 दिन और लग जाए, आपके सामने कातिल होगा। चूँकि मधेपुरा पुलिस प्रशासन जग चुकी है और कुछ जानकारियों के अभाव में वो किसी पर हाथ नहीं डाल रहे थे, लेकिन बहुत ही जल्द वो जानकारी उनके हाथ लगने वाला है, जिसके बाद वो जो भी हत्यारे होंगे उसकी धरपकड़ करना शुरू कर देंगे। तो आपको मैं आश्वस्त कर दूं कि आप मुश्किल से 1 से 2 दिन या नहीं तो आप मान लीजिए कि आप बुधवार तक इंतज़ार कर लें, आपको रिज़ल्ट सामने आ जाएगा। आपका शुक्रिया कम से कम ख्याल रखने के लिए। हमारे पास दूसरा व्यूअर्स है, उसने लिखा है कि मुरलीगंज पुलिस को जल्द से जल्द कार्रवाई करनी चाहिए। मैं आपको बता दूं, और ये जो किया है मोहम्मद अफसार आलम, तो अफसार जी मैं आपको बता दूं कि मुरलीगंज पुलिस 30 तारीख से ही एक्टिव हो चुकी है, चूँकि जब से उनको आवेदन मिला है, हालांकि वो 28 से ही एक्टिव है, लेकिन 30 तारीख के शाम में उनको आवेदन मिला है और आवेदन के बाद वो एक्टिव हो चुके हैं। उनके पास आधे से भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन, जानकारी मिल चुकी है, हद तक गुत्थी सुलझाते हुए दिख रहे हैं, वो एक्टिव हैं, लेकिन कुछ जानकारी के अभाव में वो हत्यारे जो भी है उनको हाथ नहीं दे रहे हैं। तो आपको मैं आश्वस्त कर दूं कि पुलिस काम कर रही है, नहीं तो आप जानते ही हैं कि हम सवाल करते हैं और ऐसे सवाल करते हैं जहां पर सत्ता हिल जाती है। तो आप निश्चिंत हो जाएं कि बहुत ही जल्द टीपू के हत्यारे को फांसी तक पहुंचाने में हम भरपूर कोशिश करेंगे, हमारे साथ क्योंकि पुलिस प्रशासन है। इसके बाद हमारे पास एक मैसेज आया है, मोहम्मद आमिर लिखते हैं कि हमारा दिल रो रहा है, कब तक दोषी पकड़े जाएंगे। तो आमिर जी, काफ़ी खुशी हुई कि कम से कम एक हत्यारे को पकड़वाने के लिए आप इतना उत्सुकता दिखा रहे हैं। ऐसे ही हम चाहेंगे कि हमारे बाकी दर्शक भी अपना कुछ कमेंट करके हमें बताएं। हम अगले जब भी हम वीडियो बनाएंगे अगले एपिसोड में आपके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो आमिर जी आपको बता दूं कि दिल तो हर किसी का रो रहा है, चूँकि बच्चा वो लगभग 19 साल का बच्चा था, उनकी मौत इस वक्त हुई है जब वो खेलने के लायक था, पढ़ने के लायक था, कुछ काम करने के लायक था, लेकिन उसके मौत से हर कोई आहत है। हमें भी तकलीफ़ हुई है, हमारा भी दिल रोता है, लेकिन हम चाहते हैं कि उस तकलीफ़ को बचा कर रखें और जो भी इसके पीछे साजिश करके hatya की है, जिसने भी की है, उसको कम से कम कोर्ट से कठोर सज़ा मिले। तो हमारे साथ अभी आरशी परवीन, इन्होंने लिखा है कि कातिल को सज़ाए मौत मिलनी चाहिए। बिल्कुल आरसी जी, आप निश्चिंत रहें, क्योंकि देश का कानून बहुत ही मजबूत है, चाहे जिस भी प्रोफाइल का वो हत्यारे क्यों ना हो, वो पकड़े ही जाएंगे, चूँकि जो खून होता है वो कभी छिपता नहीं है और बहुत ही जल्द आपके सामने रिजल्ट आएगा। जो भी हत्यारे होंगे उसको फांसी तक पहुंचाने के लिए हम लोग कोशिश करेंगे कि उसे फांसी मिले। आप बेफिक्र रहें, आपको न्याय मिलेगा और साथ में जो टीपू है, उनके परिजन हैं, उनके चाहने वाले हैं, दोस्त रिश्तेदार हैं, सबको न्याय मिलेगा।
आप निश्चिंत रहें। तो हमारे साथ इसके बाद MS एहसान लिखते हैं कि टीपू के कातिल को फांसी होना चाहिए। बिल्कुल, हम जब से हमने इस अभियान को शुरू किया है 30 अगस्त से और आज 4 सितंबर है, तब से लेकर के आज तक जब भी हमें कमेंट मिला है फेसबुक पर और यूट्यूब पर, सिर्फ एक ही शब्द बोलते हैं कि कातिल को फांसी होनी चाहिए। हम भी चाहते हैं कि कातिल को फांसी ही हो, चूँकि देश का कानून बहुत मजबूत है और कानून से बढ़ कर के कोई नहीं है। हमारे सामने कई एक नेता ऐसे हैं जिनके पास पैसों की कमी नहीं थी, अप्रोच की कमी नहीं थी, फिर भी वो जेल गए। चाहे MP की बात करें, MLA की बात करें, देश के बड़े मंत्री की बात करें, सारे के सारे जेल गए हैं और जिन्होंने भी गलतियां की है उसको कानून सज़ा दी है और इस केस में भी उसे देंगे। तो आप निश्चिंत रहें कि कानून अपना काम कर रहा है और हमें सपोर्ट करना चाहिए कानून का, चूँकि हम लगातार यहाँ के जो SDPO है उनसे और मुरलीगंज जो थाना प्रभारी है उनसे हमारी बातें हो रही है, हम उनके टच में हैं, उनसे सवाल हम लगातार कर रहे हैं, तो उनका वो हमें आश्वस्त कर रहे हैं कि आप बेफिक्र रहें, आपको बहुत ही जल्द हम पॉजिटिव खबर देंगे, रिजल्ट देंगे। चूँकि हम भी चाहते हैं कि जो उसका रिसर्च के दौरान और बाद में उद्भेदन करके जो रिज़ल्ट सामने आने वाले हैं, तो हम इंटरफेयर नहीं करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि वो एकदम तसल्ली से काम करे और जो भी हत्यारा है उसके पीछे उसको पकड़ के सज़ा दिलाए। तो इसके बाद <clears throat> इस तरह से हमारे पास कई सारे सवाल और फेसबुक पर और यूट्यूब पर, ट्विटर पर भी आए, हर जगह सवाल लगातार हमें देखने को मिला है। आप सभी को हम आश्वस्त कर दें कि मुरलीगंज पुलिस और साथ में मधेपुरा पुलिस प्रशासन काफ़ी एक्टिव हो चुका है, वो बहुत ही जल्द आपको पॉजिटिव रिजल्ट देगा। तो आपसे मेरा आग्रह है कि आप इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि उन माँ बाप तक ये खबर पहुँचे जो अपने बच्चे के प्रति ख्याल रखते हैं। उनके लिए दुनिया भी सब कुछ बच्चे ही होता है। तो हम चाहेंगे कि ऐसे माँ बाप तक ये वीडियो पहुँचे और वो भी आश्वस्त हो जाएं कि अगर किसी ने hatya किया है, किसी ने अगर जुर्म किया है तो उसे कानून सज़ा देगा। वो हतोत्साहित ना हो जाए, वो दिल को छोटा ना करें, क्योंकि कानून से बढ़ कर के कोई नहीं है इस देश के अंदर। कानून सबसे बड़ा है और इसी कानून पर अभी टीपू के परिजनों को, उनके माँ बाप को भरपूर यकीन है। होने की वजह है, इस तरह की केस में आमतौर पर देखा गया है कि माँ बाप और परिजन खास करके वो हतोत्साहित हो जाते हैं, वो परेशान हो जाते हैं, वो चाहते हैं कि जल्द से जल्द जो भी कातिल हो उनको सज़ा मिले। लेकिन उसी हतोत्साहित के वजह से वो जो ओरिजिनल मुजरिम होता है उससे पकड़वा नहीं पाते हैं, वो आम लोग फंस जाता है उसके अंदर, जिसके वजह से वो मुश्किल से 2 से 3 महीने में वो बेल पर बाहर निकल जाते हैं और जो वाजिब में कातिल होता है वो बच जाता है। लेकिन इस केस को आप अगर शुरू से देख रहे हैं तो आपको ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला है। आज 8वें दिन है, फिर भी इनके माता पिता शांत हैं, इनके परिजन शांत हैं। इनका एक ही कहना है कि जो भी कातिल है, सिर्फ कातिल वही पकड़ा जाए, आम लोग पकड़े नहीं जाए। और यही हमारा भी मानना है कि हम सज़ा उनको दे जिन्होंने कत्ल किया है, जो दोषी हैं। निर्दोष को बदनाम परेशान ना करें, ये मेरा भी मानना है। भले ही 2 दिन 4 दिन इस तरह केस में और टाइम लग जाए, लेकिन दोषी को ही पकड़ें, उसको ही सज़ा मिलनी चाहिए। मैं आपको बता दूं कि ये जिस तरह से केस लॉन्च किया गया है 302/34, इसके हिसाब से अननोन के प्रति hatya का केस मुकदमा दायर किया गया है। उसमें समय लगता है, चूँकि जो दोषी है उनको पकड़ने में समय लगता है। पुलिस प्रशासन को ख़ास करके बहुत मेहनत करना पड़ता है, वो एड़ी चोटी का जोड़ लगा देता है करने के लिए, चूँकि उनके लिए भी एक प्रतिष्ठा पर पड़ता है। इस तरह केस उनके प्रतिष्ठा पर पड़ता है। वो अगर इस तरह की केस को सॉल्व नहीं कर पाते हैं, उनके लिए भी एक शर्म की बात हो जाती है, उनके लिए भी एक इज्जत पर एक सवाल पैदा हो जाता है। इसलिए पुलिस प्रशासन इस तरह केस को अपने दिल पर रख करके अपनी ईमानदारी के साथ इस पर कदम उठाते हैं और जो भी इसके प्रति दोषी होते हैं उसको सज़ा तक दिलवाते हैं। तो आप हमारे साथ इसी तरह से बने रहिए, ऐसे ही प्यार हमें दिखाते रहिए, हमें सपोर्ट कीजिए। हम चाहेंगे कि हमें सपोर्ट, हमें आर्थिक रूप से नहीं चाहिए, हमें सपोर्ट बस इतना चाहिए कि आप कम से कम इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए। अगर आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट करिए। कमेंट से हमें ये होता है कि कम से कम हमें फील होती है कि आप हमारे साथ हैं, आप हमारी बात को समझ पा रहे हैं कि मैं क्या कहना चाहता हूं और क्या क्या मैं कह रहा हूं। आपके मन में कई सारे सवाल होंगे, उस सवाल को हम जवाब देने की हम कोशिश करेंगे। तो आप कोशिश कीजिए कि कम से कम आप कमेंट कीजिए और साथ में अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, ग्रुप में शेयर कीजिए और हमारे पेज WeHours News को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो मुझे इमरान को इजाज़त दीजिए। नमस्कार।